21 feet into 32 feet house plan 2H house plan with Pujar room and staircase outside तो इसका जो बिलड़ा पढ़िया है 672 square feet बिलड़ा पढ़िया है तो इस तरफ जो है इस तरफ प्लोट का बिलड़ा पढ़िया है कि इस तरफ 21 feet और इस तरफ 32 feet इस तरफ है तो इस तरफ आपको जो बिलड़ा पढ़िया है इस तु बेड्रूम है डाइनिंग टाइलेट है किचेन है पुजर रूम है साथ में स्ट्यार हाल भी मिलेगा तो इस का पहले मैंने पर वाल रेड़ कर लेते हैं तो इस पर आउटसाइड का वाल जो है है नाइन इंच का वाल आउटसाइड में पुएट किया और इंसाइड में फाइव इंच का वाल पुएट किया साथ में पुजर रूम है इस तरफ जो लोकेशन है इस पर पुजर रूम है और इंपर दो बैटरूम है बैटरूम का बैटरूम में दो विंडो छोड़ दे रहा हूं अब अब का जगा है पसिबल है तो डाबल वेंडर आकि यह अधर होई सिंगल वाइंडो वाइट किर जे मैंने इस तरी फीट करके चारो तरफ छोड़ दिया जो प्लॉट साइस था उससे तो इसलिए मेरे को जगा है तो मैंने इस पर दो विंडो वाइट कर दिया इस तरह आपको विंडो भी छोड़ना है तो विंडो नहीं इस तरह आपका छोड़ दे रहा हूं और यहीं पर इंसाइट का वाल है कि इस तरह आप इंसाइट का वाल आएगा यहीं पर टॉइलेट है इस टाइब का डाइट ग्रम अब बनाना है यहीं पर विंडो पोजिस्टेशन को यह लो कलर मार्कर रहा हूं कि इस पर भी विंडो है एए बेंटिलेशन आएगा कीचेन का विंडो है एए पर पूजा रूम का विंडो इस तरह वाएगा डाइनिंग हॉल का विंडो इस तरफ है तो ही पे देखिए ही पे जो पूजा रूम है स्वारी पे एक वाल शुट गया है दो इस ट्यार को आप उपन भी रख सकते हैं पे देखिए यह उपन परपस में यूज के लिए ऐसा ड्रॉग ड्रॉग्राम ड्रॉग किया एक फ्लोर के साथ औरेक फ्लोर का कुछ कनेक्शिन नहीं रहेगा उर ग्राय। सबानक्स्दाव के लिए इस स्त्रब का है इसका गोंगया ईस से फिट उई दाउन है स्ञूज इस तरह वी त्रीफीट है इस तरफ का भी त्रीफीट रहेगा इसके बाद नहीं पर मेंडोर आएगा कि मेंडोर और इस तरफ कि इस तरफ पुजा रूम और नहीं पर लिविंग काम डाइनिंग हॉल इस तरफ आएगा और इस तरफ किचेन है कि किचेन है और इस तरफ और इस तरफ दो बेटरूम तरह भी बेटरूम वेटरूम है और देखिए इस तरह यह डाबलू वन बेटरूम में जितना वेड़ो है डाबलू वन रखेंगे बेंटिलेशन वेड़ो का डाबलू टू किचेन का वेड़ो और डाइनिंग हाल का डाबलू डाबलू वान ही राखेंगे तो इन पर यह जो वीज है इधा से इतना दुद तक आपको जागा मिलेगा एट फीट फाइब फाइव इंच और इस तरह पर शिक्स फिट है कर दो कि किसके बाध्य होडी हो होल का इधा से इतना दुद तक कि přेल वीडिया जाएगा फुर्ट व्ैश्मी इंच तो इसके अंदर रूम है वह जहांका साइज इसोफ फाइपीट आफ कॉली और इस तरफ फॉर फीट रहा है और किचन का किचन का जो साइज है किचन इस तरफ 6 feet 7 inch by 9 feet 8 inch तोलेट 4 feet by 6 feet 7 inch और बेटरूम 10 feet by 10 feet बेटरूम का साइज इस तरफ 10 feet और इस तरफ इस तरफ जो रहेगा 9 feet 2 inch इस तरफ लेंथे तो मेंडोर एंपे 4 feet by 7 feet बेटरूम का 3 feet by 7 feet इसका भी 3 feet by 7 feet 2 feet 6 inch by 7 feet यह भी 3 feet by 7 feet इस तरफ वाइट करना है इस पर ओपन भी रख सकते हैं इसको अगर नहीं उपन रखना है तो तूप फीट तूप भाइफ फीट वाइज सेवेन फीट का डोर इस वाइट कर दीजिए और डाबलू वन का जो साइज है फाइफ फीट वाइफ फॉर फीट कीचेन में थ्री फीट वाइज त्री फीट विंडव वाइट करना है और वेंटिलेशन फ़र्टिन इंच वाइफ फ़र्टिन इंच का वेंटिलेशन पर पोवाइट कर दीजिए तो इस पर जो बिल्डिंग कोस्ट है कि असक्राक्षन कोस्ट बिल्डिंग कोस्ट ही पर आएगा एट पॉइंट फाइब लैक्स आठ लाग पच्छास अजर के अंदर इसका ग्राउंड फ्लोर टोटाली कंप्लेट हो जाएगा तो इस पर जो कॉलम पोजिशन है कॉलम पोजिशन इन पर रेड्ड डॉटेट मर्क कर दा रहा हूं इसके अंदर आपको नाइन इंच वाइन नाइन इंच का कॉलम वाइट करना है और इस तरफ इस तरफ इस तरफ इस तरफ आएगा यहीं पर आएगा और इसको इसको इस तरफ सेंटर में डिवाइट कर दे रहा हूं इस तरफ इस तरफ इस तरफ इस तरफ इस तरफ आएगा और यहीं पर नहीं देनने हैं यहीं पर दे देंगे कॉलम तो कितना कॉलम में पर आएगा 123456789 10 11 12 13 14 15 नमबर ओफ कॉलों में पर फिप्टिन नमबर्स साइज कि नाइन इंच वाइन इंच का कॉलों में पर वाइट कारना है और बेट्रूम का देखिए इस तरफ बेड़ है कि यहीं पर बेट राका है और यहीं पर बेट्रूम का ही पर बेड़ है बेड को मैंने हाइलाइट कर देता हूँ और यहीं पर डाइनिंग टेविल फोस्टिटर डाइनिंग टेविल है थैंक यू